तो हमारा जो है ये अब थर्ड वीडियो है, जो हमारा चैप्टर थर्ड चला हुआ है। इससे पहले हमारे दो वीडियो जारी किए गए हैं इसके ऊपर, और एक वीडियो हमने जर्नल लिया है इसमें, यानी कि उसमें सिर्फ हमने फार्मूले के बारे में बताया गया है किस तरह से हम उनको यूज़ करते हैं फार्मूले को। तो इस तरह से हमारे टोटल चार वीडियो बनेंगे इस चैप्टर में numerical के ऊपर। तो आप चारों वीडियो ध्यान से देखिए तो आपको ये numerical बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो I am Rajendra Kumar और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल physics.edu.rajender। चैनल को लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो चलिए हम चलते हैं हम अपना ट्वेंटी क्वेश्चन। हमने पहले नाइनटीन क्वेश्चन कर लिया, उन्नीस क्वेश्चन हमने पहले कर लिए हैं, तो बाकी बचे हुए क्वेश्चन आप उस वीडियो में देख सकते हैं, जो आपने नहीं देखे तो जो ज़रूर देखिए उनको। तो अब बीसवां क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, देखिए choose the correct alternate. Correct alternate हमें इसमें से छांटना है। Given an resistor of each resistance R, ठीक है, N resistor of each resistance R capital R, how will you combine them to get number one maximum. हम क्लियर है ना, हमारे पास नंबर ऑफ रजिस्टर दिए गए हैं बहुत सारे, R one, R two, R three, R four, R five, R six, R seven, R eight, R nine, मतलब एन नंबर ऑफ रजिस्टर दिए गए एन। क्लियर है। अब ये कहता है कि हम उसको कैसे जोड़ें कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम और मिनिमम <coughs> दोनों पूछ रहा है ये। सेकंड में पूछ रहा है मिनिमम इफेक्टिव रेजिस्टेंस और मैक्सिमम रेजिस्टेंस, और दोनों की रेशो क्या होगी ये भी हम हमसे ये पूछ रहा है। तो हमें पता है रेजिस्टेंस का मैक्सिमम होगा जब हम उनको सीरीज में जोड़ते हैं। कब जोड़ते हैं? सीरीज में, यानी कि हमारे पास क्या होगा, R one plus R two plus R three और अप टू एंड जो भी है, तो, तो मैक्सिमम हो जाएगा। और जब हमें मिनिमम, ये मैक्सिमम के आंसर हो गया, देखिए मिनिमम के लिए क्या होगा, हमें इफेक्टिव रेजिस्टेंस के लिए उसको जोड़ना होगा पैरेलल में, यानी कि one by R plus one by R plus one by R up to N times. Clear है। अब निकालनी है उनकी रेशो, क्या निकालनी है, रेशो। चलिए रेशो निकालते हैं। तो जब हम सीरीज में जोड़ेंगे एन, एन टाइम तो एन आर आएगा हमारे पास, सबका सम। पैरेलल में जोड़ेंगे तो एन बाई आर आएगा। क्लियर है। अब इन दोनों की रेशो निकालनी है, इनके डिवाइड करना है दोनों को बस, और कुछ नहीं है। हो गया सवाल, बिल्कुल आसान, ठीक है, क्लियर। नोट कर लीजिए, वीडियो पॉज करके आप रोक सकते हैं। दूसरा बी पार्ट में क्या कहता है ये, गिवन रेजिस्टेंस एक दो तीन, ये ओम देखिए। How will you combine to get a an equivalent resistance of ये, ये, ये और ये, ये रेजिस्टेंस है हमें, कैसे हम इसको जोड़ेंगे, क्लियर है। In order to obtain an equivalent resistance of eleven by three, यानी कि पहले वाला, क्लियर है। The parallel combination of one ohm and two ohm resistance should be connected in series to three ohm. ये देखिए, ये पहले इसने छः ओम वाला ले लेना, ये छः तो सीधा ही आ गया, क्लियर है। सिक्स तो हमने डायरेक्ट ही निकाल लिया। अब चाहिए हमें इलेवन बाई थ्री, तो सिक्स बाई इलेवन ऐसे निकालेंगे, ऐसे जोड़ दो। ये तो सिंपली मैथमेटिक्स है, आपने जो है वैसे ही जो है दिमाग से सोचना है भी किस तरह से जोड़े कि हमारे पास ये वैल्यू आ जानी चाहिए। अब मान लो हम इसमें हमने करना कुछ नहीं, जैसे मान लो हमारे पास दो और चार है, ठीक है भाई, इसको किस तरह से जोड़ें कि दो आ जाए, तो सीधी सी बात है चार में से दो घटा दो, चार में से दो घटा दो, तो कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। तो आप इसको अपने आप आसानी तरीके से कर सकते हैं। तो बस ये फिगर देख लीजिए, फिर हमने इसको जोड़ना ही है। ये फोर्थ के लिए हो जाएगा, ये फिफ्थ के लिए हो जाएगा, ये सिक्स्थ के लिए हो जाएगा, और ये सिंपल हमारा टॉपिक है, इसको आप अपने आप आसानी से कर सकते हो। क्लियर है बात ये। अब सी पॉइंट में क्या कहता है, देखिए ध्यान से, determine the equivalent resistance of the network. ये नेटवर्क दिया, अभी देखिए ध्यान से, ये जोड़ दिया यहाँ से, देखिए ये सारा, ये इधर वन ओम, ये भी one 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 one, ये नीचे टू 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 टू। तो हम इसका फिगर देखिए कैसे बनाएंगे, इस तरह से बनेगा फिगर। ये हमारे पास फिगर कैसे बनेगा, ये वाला बनेगा। देखिए हमने जो है पहले वीडियो में आपको समझाया था अभी जो रेजिस्टेंस हम उनको किस तरह से जोड़ते हैं ताकि मैक्सिमम और मिनिमम रेजिस्टेंस हमें मिल सके, ठीक है ना। तो therefore total value of resistance between the two point A and B is equal to कितने हैं, कितने बार है देखो, one two three four five, पाँच है ना, तो पाँच आर हो जाएगा, कितना हो जाएगा फाइव आर। पहले का आंसर हो गया ये। अब सेकंड यही फिगर है हमारे पास, द कम्बिनेशन हमारे पास दिया गया, देखिए ये combination of desired result can be selected, देखिए इस तरह से जोड़ सकते हैं, इस तरह से जोड़ सकते हैं, ठीक है। All these resistance are in series, तो टोटल वही हमारे पास पाँच आर हो जाएगा, सिंपल है ना। आप ट्वेंटी वन देखिए, Determine the current drawn from 12 volt supply with internal resistance of, ये दे रखा है हमारे पास, नेटवर्क दिया है, देखिए ये नेटवर्क सेम ऐसे ही सवाल है, सेम जैसे अभी किया है ना, ये नेटवर्क दिया गया है हमारे पास और इसका हमने क्या निकालना है, आंसर निकालना है। Determine the current drawn from ये 12 वोल्ट बैटरी लास्ट में जो जोड़ी गई है ना, ये 12 वोल्ट की बैटरी इसमें लास्ट में जोड़ी गई है, देखिए ये ये जोड़ रखा है, इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, जोड़ना चाहो आप इस तरह से भी आप इसको जोड़ सकते हैं, ठीक है, 12 वोल्ट की बैटरी। अब चलते हैं सवाल की ओर, ठीक है, सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, ये देखिए ये करंट की डायरेक्शन चूज की गई है, क्लियर है। As shown in the diagram the loop of resistance shown by arrow is represent the time. Let's assume equivalent resistance is X, so by adding one more loop the resistance will remain X. तो ये हमारे पास फार्मूला है हमारे पास सीधा, जैसे हम उसके सवाल करते हैं ना विविध कर वाले प्लस माइनस टू डी वाले, तो वो वाला फार्मूला इसमें आप यूज़ कीजिए। Two plus minus four minus four into one, वो हमारे पास होता है ना formula, minus B plus minus under root D divide by two A. हाँ याद कुछ नहीं आया, तो ये वाला फार्मूला लग जाएगा एक्स की वैल्यू निकालने के लिए, ठीक है ना। अब एक्स इसमें कैसे बनाया है इसने देखना ध्यान से, एक्स की वैल्यू कैसे बनेगी, हमें पता है जो रेजिस्टेंस कितना दिया गया इसमें वन ओम, कितना दिया गया वन ओम। देखिए एक बार फिगर के पास चलिए, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। वन ओम, देखिए पूरे के पूरे रजिस्टर में वन ओम दिया गया और एक लास्ट में कितना दिया गया जीरो पॉइंट फाइव दिया गया है, कितना दिया जीरो पॉइंट फाइव। तो टोटल ओम हम कैसे ले चलेंगे as as per the figure. Resistance हम कैसे निकालते हैं, R plus X R divide by X plus R plus R, ये ऐसे निकालते हैं। टोटल रेजिस्टेंस क्या आएगा, देखिए एक बार आप पेन कॉपी लिए और रजिस्टर फार्मूला नोट कर दिए। If R dash is the equivalent resistance, मान लो आर डैश है हमारे पास कोई इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है ये, क्लियर है, तो ये किसके बराबर होता है R plus R plus, clear है। Resistance equivalent to parallel combination, resistance equivalent to parallel combination, और वो हम कैसे निकालेंगे, उसका भी हमारे पास फार्मूला क्या होता है, X R divide by X plus R, हमने पिछले वीडियो में इसको किया है, प्लस जो हमारा दूसरा रेजिस्टेंस बचेगा प्लस आर, इसको नोट कर लीजिए कॉपी में, इंपॉर्टेंट है हमारे पास ये सम। तो ये कितना हो जाएगा, R plus R two R हो जाएगा, आर प्लस आर कितना हो जाएगा टू आर। अब ए ये एक आर हमारे आर कितना दिया, वन ओम दिया है, कितना दिया वन, तो यानी कि ये हम सीधा डायरेक्ट भी ये भी कर सकते हैं वन इंटू वन, यानी कि क्या हो जाएगा हमारे पास टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू। तो इसका मतलब क्या हुआ, टू प्लस एक्स आर था तो वो भी वन हो गया हमारे पास, divide by X plus R है ना, तो वो भी क्या हो गया वन हो गया हमारे पास, बराबर कितना हो गया एक्स के। इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना आप, इसकी क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई करने से इक्वेशन क्या बनेगी, X square minus two X minus two, X square minus two X minus two. अब इसको हम सोल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, जब से हम नाइन्थ और टेंथ क्लास में निकालते हैं। इक्वेशन क्या बनेगी, X square minus two X minus two equal to zero. इसको सोल्व कर लेंगे, इसमें से एक्स की वैल्यू आप निकाल लेंगे, तो एक्स आएगा हमारे पास one plus minus under root three आ जाएगा जब इसको सोल्व करेंगे। अब ये हमारे पास क्या आ गया एक्स, और ई कितना है बारह वोल्ट, ई कितना है हमारा बारह वोल्ट दिया गया इक्वेशन में दिया गया, सम में पढ़ देना। और आर स्मॉल आर ये दिया, ये देखिए ये स्मॉल आर है, जीरो पॉइंट फाइव ओम दिया हुआ है। तो आई वही हमारे पास ई बटे वही हमारे पास आई की वैल्यू क्या आती है, E divide by small R plus capital R, ये फार्मूला होता है ना। तो इससे हमारे पास आ जाएगा करंट ऑफ द नेटवर्क, ठीक है। तो ये हम कंप्लीट हो गया हमारा सवाल। अब आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में क्या कहते हैं, figure show a potentiometer with a cell of, फटाफट क्वेश्चन को कर देते हैं, two point zero and internal resistance of zero point four zero, clear है, ये दिया हमारे पास। और ये कहता है maintaining a potential drop across the resistor A B a standard cell which maintain a constant E M F, ये ई एम एफ दिया हमारे पास one point zero two, E one हो जाएगा ये, ठीक है। ये क्या हो जाएगा पहला E M F for every moderate current up to a few milli ampere gives a balance point, ये एल हो जाएगा हमारे पास, ये क्या हो जाएगा एल। अब इसको एल वन मान लो या एल टू, एल वन ले लेते हैं हम, ये क्या हो जाएगी हमारे पास एल वन, ये क्या है L one.
Of wire to ensure very low current draw from the standard cell a very high resistance of 600 ohm, ठीक है, kilo ohm is put in series with it which is shorted close to balance point. The standard cell is then replaced by a cell of unknown EMF E and a balance point हमारे पास फिर क्या आ गया 82.3। अब ये हमारे पास L2 हो गया, ये क्या हो गया L2, तो हमारे पास क्या हो गया L1 हो गया, L2 हो गया और E1 हो गया, तीन पॉइंट हो गए। फिर वही हमारे पास, तो जो फार्मूला हमारे पास इसके लिए क्या है, याद है कुछ, E2 divide by E one is equal to L one divide by L two या एल टू डिवाइड, जैसे मर्जी कर दो आप, उल्टा फुल्टा, ऊपर ई वन नीचे ई टू ले लो और ऊपर एल वन नीचे एल टू ले लो, या ऐसे कर लो। इसके बाद हमने तीनों की वैल्यू पुट कर देनी है इसमें, ठीक है ना। यानी कि ई टू हमारे पास निकालना है तो L two divide by L one eighty two point three divide by sixty seven point three into में वन पॉइंट जीरो टू आ जाएगा। क्लियर है। तो अब चलते हैं हम जो क्वेश्चन है, तो ये हमने कर ही दिया कंप्लीट, ये फार्मूला लगाया गया, आप देख लेना इसको, ठीक है। इस तरह से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। स्टार का मतलब multiply. What purpose does the high resistance of 600 kilo ohm. अब आपने जो है इक्वेशन ध्यान से पढ़ी होगी, जो हमारा समय उसको पढ़ने से हमें समझ में आएगा। अभी ये छः सौ सिक्स हंड्रेड ओम इसमें दिया गया, क्यों दिया गया है, क्या पर्पज है उसका? तो उसका पर्पज क्या है, the purpose of using high resistance is to allow only a very small current to flow through the galvanometer, then the balance point has not been obtained. ये है इसका मतलब। क्लियर है ये? पढ़ लीजिए एक बार आप इसको। थर्ड में, थर्ड क्वेश्चन में क्या पूछता है ये, is balance point affected by the high resistance, is balance point affected by the high resistance. तो इसका आंसर हमारे पास क्या रहेगा, no, balance point is not affected by the presence of high resistance. Clear है। फोर देखिए, is balance point affected by the internal resistance, इसमें भी क्या आएगा, नो।
Balance point is not affected by the internal resistance of the driver cell. Clear है? Fifth, would the method work in the above situation if driver cell of potentiometer had EMF instead of 2 point? Answer, drawn at null point. If driver cell of standard circuit has an EMF smaller than EMF of the cell to be balanced, null point will not be achieved in the length of potentiometer wire and galvanometer will provide only one side deflection. समझ में आई बात ये? मतलब नो आएगा इसमें sir, arrangement will not work. क्यों? क्योंकि if the EMF of the driver cell is less than that of the cell whose EMF is to be find, हमें जो करना है, the balance point will not be obtained. अब लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहते हैं, would the circuit work for well for determining externally small EMF, say the order of few microvolt, such as the typical EMF of the thermocouple. तो इसमें क्या बनेगा, the circuit is not suitable for measuring extremely small EMF. It is because in such case balance point will be just close to and A. तो ये था हमारा क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन हमारा फिगर दिया गया है, इसमें बैलेंस पॉइंट के लिए रेजिस्टेंस ये यूज किया गया है, फाउंड टू भी कितना ये आ गया हमारे पास, while that with the unknown resistance ये आ गया हमारे पास। Determine the value of X, same अभी हमने क्वेश्चन किया था ना थोड़ी देर पहले, सेम पॉइंट हमारे पास ये बनता है जिस तरह से हमने उसको निकाला है। तो कैसे निकालेंगे देखिए ध्यान से, हमें पता है R is equal to K L one, तो वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, क्लियर है। ये देखिए I X, X by ten, clear है ना। तो इस तरह से ये क्वेश्चन को हम हल कर सकते हैं। एक बार हम दोबारा आपको समझा देते हैं कैसे करना है। तो फार्मूला हम वही डायरेक्ट लगा देंगे जो पिछली बार लगाया वही लगा दो सीधा, बस इसी simple formula, E two divide by E one is equal to X by R, ये फार्मूला होता है हमारे पास, एक्स बाई आर या R one by R two, R two by R one. तो इसमें से हमें क्या निकालना है, एक्स निकालना है। क्या निकालना है, एक्स। और एक्स क्या होगा हमारे पास, एल टू बटे एल वन, इंटू में आर। एल वन और एल टू और आर तीनों इसमें दिए गए हैं। एल टू कितना है? सिक्सटी एट पॉइंट फाइव। एक मिनट देखिए, हम क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। ये देखिए जी, ये एल टू दिया हुआ है, divide by L one fifty eight point three ji, into में आर, आर कितना दिया ये, सिंपल क्वेश्चन खत्म, क्लियर है ना पॉइंट ये। हाँ बस ये करना है, this by this into this, clear, simple formula. इतना बहुत लंबा दिया है, जैसे इसको देख के बच्चे डर जाते हैं। अब ये दो हमारे पास नेक्स्ट, इसमें क्वेश्चन हो जाता है, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन आप यहाँ देख लेना एक बार, एक बार आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। ये फिगर दिया गया, देखिए क्या कहते हैं इसमें, पढ़ ही लेते हैं एक बार इसको। Figure shows a 2.0 volt potentiometer used for the determination of internal resistance of 1.5 volt cell. The balance point of the cell is, circuit में क्या आ गया बैलेंस पॉइंट हमारे पास, यहाँ पे बैलेंस, यानी कि ये क्या हो गया हमारे पास, बताओ क्या हो गया ये एल टू और ये एल वन और ये एक पॉइंट पाँच, और एस निकालना पड़ेगा इसके लिए हमें, क्या निकालना पड़ेगा एस, वो नहीं दिया इसमें, दिया है मैंने वन रजिस्टर नाइन पॉइंट फाइव, ये देख आगे दिया है, ये देखिए, और ये हो गया शिफ्ट इसमें हमारा ये हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ है, वही सेम फार्मूला, क्या सेम फार्मूला जो अभी पिछले एग्जाम्पल में किया है ना हमने, उसी हिसाब से हम इसको करेंगे। Determine the internal resistance of this cell, और इंटरनल रेजिस्टेंस निकालने का फार्मूला हमारे पास क्या है वो हमने जो है कई बार कर लिया है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एल वन दिया हुआ है, आर दिया हुआ है और एल टू दिया हुआ है, ठीक है, ये तीन पॉइंट हमारे पास दिए गए हैं और इंटरनल रेजिस्टेंस हमें निकालना है। तो ये फार्मूला है इंटरनल रेजिस्टेंस निकालने का, L one minus L two divide by L two into में आर, वैल्यू पुट करनी है हमें सिर्फ, ठीक है। तो बिल्कुल आसान, पढ़ने में बहुत लंबा सवाल लग रहा था लेकिन बिल्कुल आसान है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, numerical प्रॉब्लम हमारी जो चल रही थी एन सी ई आर टी चैप्टर 3 की। अब ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, तो नेक्स्ट चैप्टर के बाद फिर हम आपके लिए हाजिर होंगे। तो तब तक के लिए हमें दे दीजिए इजाज़त।